हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी के सभी। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं breaks के बारे में। इस वीडियो का थीम बेसिकली है breaks. क्यों breaks लेना ज़रूरी है और कैसे breaks हमारे एफिशिएंसी को टू टाइम्स, थ्री टाइम्स या उससे भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करते वक्त मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि मैं रिसेंटली इस रियलाइजेशन में आया हूँ कि breaks लेना भी ज़रूरी है, productive breaks लेना ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं और मैं भी समझता था पहले कि प्रोडक्टिविटी मतलब दिन में ग्यारह घंटे काम करना या बारह घंटे काम करना, पर वो सच नहीं है एक्चुअल में। प्रोडक्टिविटी मतलब आप कितना वर्क ख़त्म करते हो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि आप कितने घंटे डालते हो काम में। वो एक छोटा सा साइड नोट था, पर अभी आते हैं breaks में। क्यों breaks इंपॉर्टेंट है हमारे एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए? वेल, उसके काफ़ी सारे कारण हैं। वन ऑफ द रीजंस है, हम लोग तो सोचते हैं कि हम बारह घंटे तक काम करेंगे, तेरह घंटे तक काम करेंगे तभी हम प्रोडक्टिव हैं, पर एक्चुअल में हम ऐसा सोचते हैं, पर हमारा माइंड, हमारा बॉडी हमारा साथ नहीं दे पाता उतने कंटिन्यूस पीरियड ऑफ टाइम के लिए। ऐसा ही हम बने हैं, ऐसा ही हमारा फिजियोलॉजी है, ऐसे ही हैं हम एज ह्यूमंस। ये हम बदल तो नहीं सकते हैं ना, पर हम एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं, हमारा माइंड और बॉडी कैसे काम करता है उसे समझ सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम हमारे खुद के प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं? Breaks लेके, क्योंकि breaks हमारे माइंड और बॉडी को रिफ़्रेशमेंट देता है और थोड़ी देर के लिए हमारे माइंड को उस काम से दूर करता है, हमारे माइंड को डाइवर्ट करता है उस काम से। वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो कब बहुत ही बार हमें पर्सपेक्टिव देता है। जब भी हम डेली लाइफ में breaks लेते हैं काम के बीच में, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी हमें पर्सपेक्टिव देता है और उससे ज़्यादा हम सबको पता है ये वो हमें रिफ़्रेश कर देता है। क्योंकि अगर हम तेरह घंटे एक साथ काम करने की कोशिश करें या पाँच छः घंटे एक साथ काम करने की कोशिश करें तो सच यही है दोस्तों, हमें तो खुद को लगेगा कि हम प्रोडक्टिव हैं, पर एक्चुअल में हम ज़्यादा कुछ नहीं करते, क्योंकि हमारा एफिशिएंसी टाइम के साथ बहुत ही ज़्यादा डाउन हो जाता है। अगर सोचिए, अगर हम दो दो घंटे में काम करें, बीच बीच में breaks ले, तो वो बहुत ही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एक ब्रेक के बाद हमारा एनर्जी लेवल्स, हमारा माइंड का फ्रेशनेस सब वापस नॉर्मल में आता है। और जब हम ऐसे करेंगे, ऐसे स्ट्रक्चर को लाएंगे और ऐसे स्ट्रैटेजीज यूज़ करेंगे, तभी हम ज़्यादा प्रोडक्टिव बनेंगे। तो यही था one of the main reasons क्यों breaks लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I am sure बहुत सारे लोगों को ये पता है, फिर भी बहुत सारे लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते कि breaks लेना मतलब कोई जुर्म है, ऐसा breaks लेना प्रोडक्टिविटी का दुश्मन है, पर वो सच नहीं है। Breaks लेना प्रोडक्टिविटी का दोस्त है, वो हमारे एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी को डबल, ट्रिपल या उससे भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इस फैक्ट को एक्सेप्ट कीजिए क्योंकि हमारा बॉडी ही ऐसा है, और breaks लेना चालू कीजिए। अब breaks की बात कर ली हमने, ये भी बहुत ज़रूरी है जानना कि कैसे breaks ले, कैसे प्रॉपर breaks ले और productive breaks ले, ताकि हमारा breaks ही हमारा पूरा दिन ना खा जाए। क्योंकि कभी-कभार या बहुत बार हम breaks लेते हैं, देखा तो हमारा breaks जाता है ऐसे छः सात घंटे को, पूरा दिन ही उस ब्रेक में ही चला जाता है। ऐसा नहीं करना है, तो वो कैसे करें हम? उसके लिए इन माय ओपिनियन हम breaks को एज अ रिवॉर्ड यूज़ कर सकते हैं फॉर आवर वर्क. मतलब हम जितना काम करते हैं उसके हिसाब से हम breaks को रिवॉर्ड जैसे यूज़ कर सकते हैं। क्यों मैं ऐसे बोल रहा हूँ दोस्तों? क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जब भी हमारा ब्रेक रहता है हम क्या करते हैं, हम या तो फ़ोन उठाते हैं या फिर हम टीवी देखते हैं कुछ, ठीक है, पर उसमें क्या प्रॉब्लम है, मैं ज़्यादा न्यूरो साइंस में नहीं बात करूँगा क्योंकि मुझे भी उतना नहीं पता, पर प्रैक्टिकल वे में देखें तो आपने भी नोटिस किया होगा जब भी आप फ़ोन यूज़ करते हो या टीवी देखते हो तभी आप बहुत ज़्यादा टायर्ड फील करते हो। वो सच बात है और आपका मन भी नहीं लगता कोई काम करते वक्त। I am sure आपने ये फेस किया होगा, ये आपने खुद के लाइफ में देखा होगा। तो ये फैक्ट है कि हम टायर्ड हो जाते हैं, तो इसीलिए हमें कभी भी ब्रेक पहले नहीं लेना चाहिए काम के, क्योंकि अगर आपने सपोज़ 10 मिनट का ब्रेक लिया, सोशल मीडिया यूज़ किया 10 मिनट के लिए, तो उसके बाद आप टायर्ड हो जाओगे, उसके बाद हमारा कोई भी काम पे मन ही नहीं लगेगा। उससे अच्छा बेटर है कि हम खुद को हमेशा रिमाइंड करें कि मैंने जब ये काम ख़त्म करूँगा मैं तभी ही मैं breaks लूँगा। सपोज़ आपने दो घंटे का काम ख़त्म कर लिया प्रॉपरली आपके हिसाब से, आपके एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से, फिर आप खुद को ब्रेक दे सकते हो। पर अगर आप पहले ही ब्रेक ले लोगे, काम से पहले दस मिनट ब्रेक ले लेता हूँ जस्ट माइंड को रिलैक्स करने को सोच के अगर आप ब्रेक लोगे तो बैकफायर हो जाएगा, क्योंकि आप तब तक टायर्ड हो जाओगे और फिर आपका मन ही नहीं लगेगा उस काम में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि हम कैसे breaks लें और कैसे हमारे breaks को स्ट्रक्चर करें हमारे दिन में। इसे हम स्ट्रक्चर्ड breaks भी कह सकते हैं। और अगर आप काम कर रहे हो तो मे बी आप दिन के एंड में आपको सबसे बेस्ट ब्रेक दे सकते हो, जैसे टीवी देखना या कोई मूवी देखना, ताकि अगर सपोज़ आप ब्रेक के बीच में ही, बीच वाले ब्रेक में कुछ ऐसा करोगे तो चांसेस है कि अगले वर्क सेशन में आप ना काम कर पाओ या आपका मन ना लगे काम पे। तो बेटर है कि ऐसे जो बहुत प्लेजरेबल चीज़ें हैं जैसे टीवी देखना या फ़ोन यूज़ करना, उसे हम दिन के एंड में एज ए रिवॉर्ड यूज़ करें। तो यही था दोस्तों मेरे पास आपके लिए इस वीडियो में। आई होप आपको इस वीडियो में वैल्यू मिला होगा। ये मेरा एक रीसेंट रियलाइजेशन था आ, कुछ ही महीनों पहले का, और मैं इससे आपके साथ शेयर करना चाहता था। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा। आ, अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलता हूँ जल्दी आपसे अगले वीडियो में। और स्ट्रक्चर्ड breaks लीजिए और breaks लेने में शर्माइए मत, क्योंकि breaks हमें ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाता है।